तो अगर तुम लोगों को जितने भी लीक्स आते हैं PC हार्डवेर एंड कार्ड वीडियो कार्ड सीप्यूस जीप्यूस इन सबसे रिलेटेड तुमको पता है कि तुम लोगों को इसके अलवा इस तरीके से इतनी जल्दी और कोई नहीं प्रोवाइड कर सकता है तो अगर तुम लोगों ने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है सबस्क्राइब एंड हिट आट नोडिफिकेशन बिलता कि मेरा कोई भी वीडियो है तो सबसे पहले तुम लोगों पता चल सके आट वी लाइब स्ट्रीम एवरी डे अट 8 पीम अन दिस चैनल और दोपैर में जिस दिन भी छुट्टी होता हूँ दिन में अपने गेमिंग चैनल पर भी स्ट्रीम करता हूँ है ऑक्टोबर 29 को अब 29 को क्यों रिलीज हो रहा है वेकॉस एंवीडिया तो बोल रहा है कि उसके पास टॉक्स खतम हो गए हैं बट रियल रीजन मैं तुम लोगो बताता हूँ किसी को बोलना नहीं रियल रीजन है कि 28 तरीकों AMD अपने Redon के जो RX 6000 सीरीज के GPUs है वो लाँच करने वाला है तो उसके एक दिन बाद AMD के लाँच होने के बाद Nvidia अपने इस सीरीज को लाँच करेगा ताकि prices को वो उपर नीचे कर सके and competitive रख सके as compared to the 6000 सीरीज of AMD ये तो हो गई पहली news now October 29 वाली जो news है जब वो उसको डिले किया गया है ये चीज तो official हो चुका है Nvidia ने officially बोला है कि limited stocks जो है उसको avoid करने के लिए जो डिमांड है उसको fulfill करने के लिए it is very important that they delayed but overall हम लोगो ये पता है कि 28 October को अगर AMD अपने cards को launch करेगा तो 29th October को ये अपने prices को कम कर सके या जादा करके launch कर सकते है and same इसी news के साथ जो दूसरी news आई थी कि Nvidia ने RTX 3070 के performance के synthetic gaming benchmarks कुछ लिखे हैं जो कि तुम screen पर देख रहे हो and guys I know this is an official benchmark तो इतना जादा भरोसा नहीं करना चाहिए however जो performance numbers है अगर वो देखेंगे because company खुद दे रही है तो it is very good you should wait for these cards and ये मैं क्यों बोल रहा हूँ तो तुम देख सकते हो जो screen पर जितने भी benchmarks हैं इसमें synthetic benchmarks and games दोनों है and ये 1440p resolution पर लिया गया है highest stream settings में i9 processor के साथ RTX on है and ray tracing plus DLSS is on तो जितने भी you know theme charm जितने भी थे वो सब उन्होंने on कर दिया है and now let's talk about the performance so इसका जो RTX 3070 का जो performance है that is better than RTX 2080 Ti यानि कि एक वो एक लाग के card को beat कर रहा है around 108% यानि 8% ज्यादा performance दे रहा as compared to RTX 2080 Ti वही पर कुछ instances है जहां पर performance will be low like borderlands में blender में time frame extreme में उसका performance जो है थोड़ा सा कम है on the other hand जब हम बात करते हैं बाकी cards की तो it performs it beats as you can see over here यहां पर our Lords में Ashes of the Singularity में Doom Internal में and Luxmark में Minecraft में Redshift and Wolfenstein Blood RTX on so in सब games में it is beating RTX 2080 Ti now for comparison यह जो है हलका सा जो gray दिख रहा है this is the RTX 2070 and RTX 2070 को तो यह left right and center beat कर रहा है basically RTX 2070 का जो यह FPS same नहीं है सारे games पे this is like one उनोंने उसको baseline दिया है and this is depending on कि किसने कितना perform better या खराब किया है तो RTX 2070 से यह जो card 147% से 163 performance तक better देता है in games and 153% से 226% तक better करता है यह in synthetic benchmarks now जो review embargo है that is also going to go over on October 29th and शुरू शुरू में जो you know अभी जब आएगा उस ताम पे मत खरीदना कुछ दिन वेट कर लेना so that stocks में आ जाए और उसके real prices इंडिया में especially तुम लोगो पता चल सके so this was the news on RTX 3070 and I hope you guys are also excited for this card मैं तो especially बहुत excited for the simple reason being कि AMD को अब Nvidia अपना competitor मान रहा है and 6000 series से उसको डर लग रहा है because of the leaks and everything which is coming out so I'll be covering one more video on AMD later this आज शाम को या दोपहर में कभी भी upload होगा वो बहुत ही important है वो देखना and अगर तुम लोग अना भी तक चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe and hit that notification bell ता कि मेरा कोई भी वीडियो है तो तुम लोगो सबसे बहले पता चल सके and you guys don't miss any of the videos जो भी मैं upload करता हूँ या फिर जो deals पर upload करता हूँ community post और जो में मैं live stream पर आता हूँ so don't miss that notification bell is very important तो फिर मिलते अपने लिए वीडियो में stay awesome stay safe जै हंत कर फो कर दो मैं दोसे लिए कर दोसे बढू है